Hello guys, hello dear student, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं social science Gujarat board standard ninth, chapter number is 3, movement toward a new worlds. इस चैप्टर का ट्रांसलेशन हम पहले वीडियो में अपलोड कर चुके हैं। इस वीडियो में हम आपको इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करके बनाए बताएंगे। डियर स्टूडेंट, आप बने रहिएगा लास्ट तक इस वीडियो में ताकि आपको इस चैप्टर की एक्सरसाइज समझ में आए, आप इजी वे में समझ सके और अपने नोटबुक में नोट डाउन कर सके। Let's we start exercise of this chapter. Dear student, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहिए हमारे साथ आखिरी तक इस वीडियो में। एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है, answer the following question point wise. तो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which circumstances caused the great depression. जो ग्रेट डिप्रेशन आया था उस समय, जो ग्लोबल डिप्रेशन था उसके कॉज्ड क्या थे, कारण क्या थे, उसके बारे में डिस्कस करना है। आंसर देखिए, when the first world war came to an end, जब पहला प्रथम विश्व युद्ध जो खत्म होने आया, the head of most the European nation had the belief that post war problem come to an end, but it proved wrong. मतलब उन लोगों ने मंथन किया कि मोस्ट ऑफ द यूरोपियन जो यूरो नेशंस थे, काफ़ी सारे यूरोपियन नेशंस थे, हैड द बिलीफ, उन्होंने सोचा इस बात को, इस बात के ऊपर विश्वास किया कि पोस्ट वार प्रॉब्लम, वार के बाद में जो प्रॉब्लम्स आई, कम टू एंड की प्रॉब्लम्स खत्म हो गई है, बट इट प्रूव्ड रॉन्ग, लेकिन ये चीज़ गलत थी। मतलब जब प्रथम विश्व युद्ध फिनिश होने आया तब सबने ये सोचा, यूरोपियन कंट्रीज ने, नेशंस ने, कि अब हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। Suddenly a large number of shares began to be sold in the Wall Street stock market. This stock, this shook the stock market heavily. और अचानक से जो शेयर्स थे वो बिकने लगे और इस तरीके से बहुत बड़ा नुकसान हुआ मार्केट में। This event is called Wall Street crisis, और इस इवेंट को वॉल स्ट्रीट क्राइसिस के नाम से जाना जाता है। This crisis shook the whole world and shattered the economy of various nation. अभी जो क्राइसिस आई थी, जो प्रॉब्लम आई, इससे क्या हो गया, पूरा विश्व क्या हो, बिल्कुल इसके ब-, कब्जे में आ गया। इस प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम पूरे विश्व में हो गई, पूरे विश्व को ये क्राइसिस खा गई और इसी कारण से जो सब जगह की इकोनॉमिक कंडीशन कैसी हो गई, पुअर हो गई। It gave birth the glow great global depression of 1923 to 32, और इससे ग्लोबल डिप्रेशन पैदा हुए। फिर क्वेश्चन नंबर सेकंड है, discuss the factor responsible that caused the world war second. Second world war के कारण क्या-क्या थे वो हमें इसमें बताना है।
तो the factor responsible for World War Second were as under fierce nationalism. World War Second के अंदर सबसे बड़ा जो कारण था उसमें से एक कारण है नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद की भावना। सभी देशों की जो सोच है वो संकुचित संकुचित हो गई। सभी देश अपने बारे में ही सोचने लगे कि we are the best and other nation is nothing. मतलब उनको ऐसा लगा कि हमें हमारे देश के बारे में सोचना है, हमारे देश के बारे में ही करना है, बाकी दूसरे देश से हमें कोई मतलब नहीं है, उसे खत्म कर देना है दूसरे देश को और उसे भी अपने अंदर मिला लेना है। उसे कहते हैं राष्ट्रवाद की भावना, अपने राष्ट्र का विकास करना, विकसित करना, फैलाना। After the First World War fierce nationalism develop in Germany, Japan and Italy. Nationalism की भावना कहाँ कहाँ डेवलप हुई? जर्मनी, जापान और इटली में। German could not forget the injustice done to them through the Treaty of Versailles. जो वर्सलाइज की संधि थी उसके अंदर जर्मनियों के साथ साथ में जो नाइंसाफ़ी हुई थी वो उनसे अभी तक भी बर्दाश्त नहीं हो रही थी और वो अभी तक भी नहीं भुला पाए थे। Adolf Adolf Hitler capture some provinces of Austria and Czechoslovakia following his Nazi philosophy that Germans must get all those provinces where German were staying. अब जो एडोल्फ हिटलर था उसने क्या किया था कि ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया को अपने अपने कैप्चर कर लिया था उसने, और उसकी जो नाजीवादी नीति जो थी, उसकी सोच जो थी, इसके कारण that German must get all those provinces where German were staying. German जहाँ पे भी रहते थे वो सब उसने अपने काबू में ले लिए थे। Italy could not forget that it was ignored in the Treaty of Versailles, और इटली इस चीज़ को भुला नहीं पा रहा था कि वर्सलाइज की संधि में उसे इग्नोर किया गया। Under the leadership of the fascist party, फासीवाद party, Mussolini started fierce nationalism, adopted imperialist policies. और जो ये मुसोलिनी था उसने भी नेशनलिज्म की भावना को अपनाया, राष्ट्रवाद की भावना को अपनाया। Japan too gave into imperialism, thus world peace was in danger. Japan ने भी जो राष्ट्रवाद की भावना को अपना लिया और इस तरीके से शांति जो है खतरे में पड़ गई। फिर ग्रुपिज्म, ग्रुप बन गए राष्ट्रों के अंदर। After the First World War France always afraid of Germany. First World War के बाद फ्रांस हमेशा जर्मनी से डरता था। It entered into Italy with Belgium, Poland, Romania and Czechoslovakia. Italy sign treaty with Czechoslovakia, Yugoslavia, Romania, Hungary, Greece, Turkey and Austria. Italy signed treaty with Czechoslovakia, Yugoslavia, Romania, Hungary, Greece, Turkey and Austria. Russia signed treaty with Germany, Turkey, Lithuania and Iran. Italy formed the Rome Berlin Tokyo. Italy ने फिर क्या बनाया? एक Rome Berlin Tokyo, Rome Berlin Tokyo की धुरी बनाई, Axis group with support of Germany and Japan, जिसने जर्मनी और जापान को सपोर्ट किया। England and France formed another group with democratic values. Germany signed a Non aggression aggression treaty with Russia. Germany भी रशिया के साथ में नॉन एग्रेशन संधि को साइन कर लिया। Thus a whole atmosphere of fear spread in the hall और डर का वातावरण पूरे विश्व में फैल गया। This factor too paved a way for Second World War. फिर है मिलिटरिज्म। अब जब ग्रुपिज्म आया, नेशनलिज्म आया, तो उसके बाद में सभी देशों ने अपनी अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करना स्टार्ट कर दिया। After the First World War on one side the countries were making effort to maintain peace, whereas एक तरफ तो राष्ट्र कोशिश कर रहे थे कि शांति व्यवस्था बनाए रखे, लेकिन दूसरी तरफ on the other side they were competing for expansion and increasing army, air force and naval strength. और दूसरी तरफ सभी देश अपनी आर्मी स्ट्रेंथ को, एयरफोर्स को और जो नेवी है उसको बढ़ाने की तरफ लगे हुए थे। European nation were competing for ammunition, war weapon better than the other were being manufactured. सभी है ना युद्ध के लिए अपने वेपन्स बनाने में लगे हुए थे। Nation like Russia and Germany, sorry dear student for disturbance, nation like Russia and Germany made military training compulsory for all. In the East, Japan increased its military force. Finally, when even England and France also tried to equip themselves with the war weapon, the signal for World War II became quite clear. और लास्ट में जब इंग्लैंड और फ्रांस ने भी अपने आप में वेपन्स बनाना शुरू कर दिया तो ये एक सीधा सीधा सा शांति वाला सिग्नल था कि अब तो द्वितीय विश्व युद्ध होने ही वाला वाला है। Failure of League of Nation. First World War के बाद में जो लीग ऑफ नेशन बना वो सक्सेस नहीं हो पाया, ये भी एक बहुत बड़ा कारण था द्वितीय विश्व युद्ध का। The League of Nation was formed after the First World War to establish and maintain world peace. जो लीग ऑफ नेशन था उसने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए इस लीग की स्थापना की थी। The league could not become a supreme organization to control the world and with sovereignty over other nation of the world. जब ये लीग बनाया गया तो इसमें किसी के पास भी कोई सुप्रीम पावर नहीं थी, ये भी एक इसके फेलियर होने का कारण था। It also did not have its own army to make the nation follow its principle. इसकी कोई खुद की एक आर्मी भी नहीं थी जिसकी प्रिंसिपल्स को फॉलो करवा सके लीग ऑफ नेशन की। Nation who were member of the league were neither interested in taking their problem to the league nor they were ready to accept judgment passed by it.
लीग ऑफ नेशन के जो मेंबर्स थे वो ना ही तो कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने में कोई इंटरेस्ट लेते थे और ना ही उनके कोई जजमेंट को वो मानते थे। Many nation left the League of Nation, बहुत सारे राष्ट्रों ने लीग ऑफ नेशन छोड़ दिया। Initially Russia and Germany broke their ties with it, और लास्ट में रशिया और जर्मनी ने भी उसके साथ में जो, अ, बंद बनाया था वो तोड़ दिया। Later Italy captured Abyssinia, Japan attack Manchuria and Germany captured some provinces of Czechoslovakia. इस तरीके से सबने एक दूसरे के ऊपर वापस कब्जा करना शुरू कर दिया। This way all these three nations, namely Italy, Japan and Germany, broke the principle of league and hence left it. The league could do nothing to stop these power hungry countries and so the League of Nation fell. और जो लीग ऑफ नेशन था वो ये जो कंट्रीज थी इनकी जो शक्ति थी उसको रोक नहीं पा रही थी। पावर हंग्री कंट्रीज, ये जो सत्ता के भूखे देश थे उनकी भूख को वो मिटा नहीं पा रही थी, वो एक दूसरे को हड़पने में ही लगे हुए थे। इस वजह से भी लीग ऑफ नेशन फेल हो गया। अब ट्रीटी ऑफ वर्सलाइज, जैसे हमने हम लास्ट चैप्टर में भी पढ़ा था कि वर्सलाइज की संधि जो है बहुत ही अपमानजनक संधि थी, इसमें जर्मनी को बहुत बर्दाश्त करना पड़ा था। ये भी एक कारण था कि जिसके कारण से द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। Treaty of Versailles was formed after the First World War. Germany was found responsible for war and had to pay 6.5 billion pound as war fine. Its Ruhr province was taken away. इसके काफ़ी सारे प्रोविंसेस ले लिए गए। Rhine river had to open for international sea route. Rhine river को ओपन कर लिया गया इंटरनेशनल सी रूट के रूप में। This unfair and humiliating treaty was forcible imposed on Germany. और ये जो संधि थी ये जबरदस्ती जर्मनी के ऊपर डाली गई थी। The German dictator Adolf Hitler called the Treaty of Versailles as a piece of paper and announce to reject it. तो जो हिटलर था उसने ऐसा कहा कि ये जो संधि है ना कोई संधि नहीं है, तो खाली कागज का टुकड़ा है, हम इसे रिजेक्ट करते हैं। Imperialistic ambition of Adolf Hitler. Hitler led the foundation of the Second World War. Second World War के जो फाउंडेशन है उस हिटलर को भी माना जाता है। He had a fierce nationalist and militarist nature. उसका नेचर कैसा था? राष्ट्रवादी और मिलिटरिस्ट नेचर था, मिलिट्री जैसे strict nature. He wished unity, stability and prosperity of Germany at any cost. वो चाहता था कि जर्मनी के में यूनिटी बनी रहे, स्टेबिलिटी बनी रहे, प्रॉस्पेरिटी बनी रहे। The first victim of his imperialism was Austria. और इसके, इस नीति का सबसे पहला जो विक्टिम था वो था Austria. Along with Germany army he entered Austria on twelfth March 1939।
This thus Hitler expanded Germany and led to the creation of a grand German nation. German Hitler ने अपने जर्मनी को बढ़ाना शुरू किया और लास्ट में उसने एक बहुत ग्रांड जर्मन राष्ट्र का क्रिएशन किया, निर्माण किया। German attack on Poland and immediate cause, और जर्मन ने जो उस समय पोलैंड पर अटैक किया था वो वहाँ का इमीडिएट कारण बना। The above mention cause had made the whole world to sit on a heap of ammunition. और ये सब जो कारण है इसके कारण भी राष्ट्रीय में युद्ध की एक लहर चल पड़ी। A small spark could blow up the whole world. इसमें सिर्फ एक चिंगारी, एक छोटी सी चिंगारी की ज़रूरत थी जिसमें पूरा, जिस, जिस वो जो पूरे विश्व में बहर, पूरे विश्व को द्वितीय विश्व में, विश्व युद्ध में डालने के लिए तैयार थी। सिर्फ एक चिंगारी की ज़रूरत थी। This spark was German attack, और ये स्पार्क, ये चिंगारी, इसका काम किया जर्मन के अटैक ने। On the peaceful Poland on 1 September 1939. Thus the world was second broke out. This war spread in the entire world. इस तरीके से द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ और ये पूरे विश्व में फैल गया। थर्ड क्वेश्चन है, write the effect of the world war. Answer, second world war caused horrible destruction the world. अब जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो उसके कारण क्या हो गए, तो कारण विश्व युद्ध हुआ उसके असर क्या हुआ, इफेक्ट क्या हुए, तो उसके इफेक्ट तो क्या हो गए, सब नुकसान ही नुकसान होगा, कहीं पे कोई फायदा तो होगा ही नहीं। फिर भी हम देखते हैं, all the nation involve incurred huge expenses, सभी राष्ट्रों ने बहुत ज़्यादा खर्च किया। America had spent 350 million dollar and other nation had more than 1000 billion dollars. Property worth the same amount was destroyed, और इसी अमाउंट की प्रॉपर्टी भी खत्म हुई। England lost its property worth 2000 crore and Germany unimaginable. Germany और इंग्लैंड ने भी बहुत ज़्यादा नुकसान बर्दाश्त किया। These nation had given prime importance to the production of arm and ammunition, that too at the cost of other basic necessities. और बेसिक ज़रूरतों को छोड़ दिया सभी राष्ट्रियों ने और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने आर्मी पर और एम्यूनिशन पर ही ध्यान दिया। As a result these arose a dire scarcity of thing for basic needs. और इसी कारण से परिणाम क्या हुआ कि बेसिक नीड्स पूरी करने के लिए जो चीज़ें बेसिक नीड पूरी करती थी उसकी बहुत ही ज़्यादा कमी हो गई। फिर प्रोडक्शन रिड्यूस्ड, प्रोडक्शन क्या हुआ, कम हुआ। इन्फ्लेशन इंक्रीज और उसको यूज़ करने, यू, उसका जो उपभोग बढ़ गया। And people struggle for livelihood, अब लोग जीने के लिए भी स्ट्रगल करने लगे। Several industries were also destroyed, कई उद्योग खत्म हो गए। पीपल वर रून्ड इकोनॉमिकली, लोगों की आर्थिक व्यवस्था बर्बाद हो गई। This led to economic depression in the world, और पूरा देश इकोनॉमिक डिप्रेशन में चला गया। The world economic economy and politics change greatly, और पूरे विश्व में आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन हुए। कम्युनिज्म इन चाइना, सबसे पहले हम पढ़ेंगे चाइना में communism. Many nation of the world were impressed by the way Russia had made a fast progress with its communist measure with the Bolshevik Revolution. Russia में जो बोल्शेविक रिवोल्यूशन हुआ उस, उसके कारण जो रशिया में एक अचानक से फास्ट प्रोग्रेस हुआ जिससे पूरा देश इम्प्रेस हुआ। China was also impressed. Japan had become weak after the Second World War. China was also impressed. Japan had become weak after the Second World War. लेकिन जो चाइना वो हुआ वो इम्प्रेस हुआ और जापान क्या हुआ सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में कमजोर हो गया। Under these circumstances its console control over China had receded. और अंडर द और इन्हीं सब सर्कमस्टेंसेस के कारण चाइना हैड रिसेस्ड, चाइना का उसके ऊपर कंट्रोल जो क्या हो गया, रिसेस्ड हो गया। Taking advantage of this, Mao Zedong established communist rule in 1949. The beginning of Cold War, long term effect. और सभी राष्ट्रों के बीच में कोल्ड वार शुरू हो गया। After the World War Second, the world again got divided into two groups. वो विश्व दो भागों में विभाजित हो गया। One group was led by super power America and another by Russia. एक ग्रुप अमेरिका का बना और एक रशिया का बना। During the war both these nation were friend. और युद्ध के दरमियान ये दोनों देश दोस्त थे जो युद्ध के बाद में अलग अलग हो गए, दो ग्रुप बन गए इनके। After the war difference of opinion between them went off increasing. उनके ओपिनियन में डिफरेंसेस बढ़ते गए। Thus the democratic America and the communist Russia became mutually opposite group. और इसी तरीके से डेमोक्रेटिक अमेरिका और कम्युनिस्ट रशिया ये दोनों अलग अलग बन गए, साम्राज्यवादी रशिया और डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक अमेरिका।
Other small nation of the world join these group according to their conveniences. अब सब राष्ट्र, दूसरे जो राष्ट्र थे वो अपनी अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग इन देशों के साथ में जुड़ गए। This situation created atmosphere of cold war. Answer the following question in briefly, briefly answer देना है। फर्स्ट क्वेश्चन है, why was the United Nation establish? United Nation की स्थापना क्यों की गई? At the end of First World War the League of Nation was formed in order to establish world peace. World विश्व में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए यूनाइटेड नेशन की स्थापना की की गई थी। सबसे पहले League of Nation First World War के बाद में बनाया गया था, लेकिन वो फेल हो गया। But the League of Nation was fail. At the end of Second World War on twenty fourth October 1945 the United Nation was establish with the purpose of, जिसका पर्पस क्या था, पीस, सिक्योरिटी, सुरक्षा and coexistence in the world, देश को एक दूसरे के साथ में बनाए रखे, ये इसका पर्पस था। फिर question second, explain the Economic and Social Council as an organ of UN means. Answer, the council is also called ECOSOC. The General Assembly appoint of its retiring member for 3 year. जो जनरल असेंबली में हर 3 साल के लिए मेंबर्स बनाए जाते हैं। This council tries to raise the standard of living of nation of the world without any bias of religion. मतलब ये जो काउंसिल थी वो हमेशा कोशिश करती रहती थी कि raise the standard of living, अपने जीने की स्टैंडर्ड को बढ़ाए और अपने राष्ट्रीयों की ऑफ द वर्ल्ड विदाउट किसी, बिना किसी भेदभाव के, चाहे वो धर्म हो, कास्ट हो, रीजन हो, कुछ भी, कोई भेदभाव नहीं, सब अपने आप को ऊपर ला सकते हैं। This council and its sub council work all over the world. ये काउंसिल और इसकी सब काउंसिल पूरे विश्व में काम कर रही थी। The Economic and Social Council is principal body coordination, policy review, policy dialogue and recommendation of economic, social and environmental issue as well as implementation of inter, internationally agreed development goal. ये जो काउंसिल था उसका सबसे मेन इम्पोर्टेंट जो काम था वो डेवलपमेंट करना, अपने विकास करने के लिए जो लक्ष्य निर्धारित करती, करती थी उसके लिए वो पॉलिसी बनाते थे, डाय-, पॉलिसी डायलॉग्स बनाते थे और उसको रिकमेंडेड करते थे। It serve as the central mechanism for activities of the UN system and its specialist, specialized, specialized agencies in the economic, social and environmental field, supervising subsidiary and expert bodies. इस सर्व ये अपनी सेवाएं देता था, सेंट्रल मैकेनिज्म फॉर एक्टिविटीज़, उनके लिए गति, गतिविधियाँ करता था of the UN system, जो यूएन सिस्टम है वो, एंड इट्स स्पेशलाइज्ड एजेंसी, और इसकी जो स्पेशल एजेंसीज थी जो आर्थिक, आर्थिक व्यवस्था इकोनॉमिक्स में थी, सोशल में थी, समाज सामाजिक तौर पे थी, एनवायरमेंटल फील्ड में थी, सुपरवाइजिंग सब्सिडरी थी, वो सब भी अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे थे। इट हैज़ 54 मेंबर, इसके 54 मेंबर थे किसके? यूनाइटेड नेशन के। Elected by the General Assembly for overlapping 3 year term. नहीं सॉरी, 54 जो मेंबर थे वो हैं इसके, question second, yes, Economic and Social Council organ of the UN means, हाँ मतलब यूएन के ही ये सब पार्ट्स हैं। इट हैज़ यूनाइटेड नेशन जो है इसमें 54 मेंबर्स हैं, elected by the General Assembly for overlapping 3 year term. ये जनरल असेंबली के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं हर 3 साल के लिए। It is the United Nation central platform for reflection, debate and innovating thinking on sustainable development. जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसके लिए वो लोग इनोवेटिव थिंकिंग, जो भी इनोवेटिव सोच होती है उसको वो अवकारते थे, उसको सुनते थे, रिफ्लेक्शन उसके प्रति अपना निर्णय देते थे। प्लेटफॉर्म फॉर रिफ्लेक्शन, कोई अगर ये इसके बारे में कुछ कहना जाए, कोई भी डिबेट अगर करनी हो तो उसको वही लोग हायर सुनते थे। कौन? यूनाइटेड नेशन वाले। फिर एक क्वेश्चन थी, right, write short note the General Assembly of UN और Security Council of UN. General Assembly में तो जैसे हमने अभी देखा कि इसके 54 मेंबर्स होते हैं, उसी के बारे में पढ़ना है। और सिक्योरिटी काउंसिल का मतलब है जो यूएन है, यूनाइटेड नेशन है, इसमें सिक्योरिटी काउंसिल में इन्होंने क्या किया, सुरक्षा के लिए क्या किया, उसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट पढ़ेंगे General Assembly. The General Assembly of UN is the biggest organ of the United Nation. It included representative of all member of members nation. इसमें सभी राष्ट्रों के सदस्य होते हैं। Every nation can send maximum 5 representative. सभी राष्ट्र कम से कम 5 रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे भेज सकते हैं। But during election only 1 vote of each country is counted. और जब इलेक्शन होता है उसमें सभी कंट्री में से एक एक सदस्य ही चुना जाता है। It can discuss, advise, suggest और recommend on any matter related to international relation. और जो इंटरनेशनल रिलेशन है उसके बारे में कोई भी मैटर हो तो उसके बारे में ये लोग डिस्कस करते हैं, एडवाइस देते हैं, सजेस्ट करते हैं और रिकमेंड करते हैं। It accept the budget presented by the Secretary General every year and allocational relation allocate और ये जो है बजट भी पारित करते हैं हर साल, एलोकेट द एक्सपेंस। फिर फिर it attempt to find solution to the economic problem of the national human right, disarmament और अदर इंटरनेशनल मैटर। फिर ये जो कोई प्रॉब्लम्स होती है, जैसे आर्थिक व्यवस्था से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो या फिर नेशनल ह्यूमन राइट मानवीय अधिकारों से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, डिसआर्ममेंट जैसे निशस्त्रीकरण से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, इंटरनेशनल मैटर हो, तो उसको ये सबको सॉल्व करती है। Decision are taken by two three majority in the general matter. कम से कम टू थ्री वोट मिलने चाहिए कोई भी डिसीजन लेने के लिए, उसे स्वीकार कर लिया जाता है। फिर है the Security Council of UN is the most important organ of the United Nation. It has 15 member, 5 permanent member and 10 non permanent member. The 5 permanent member are America, Britain, France, Russia and China. ये परमानेंट मेंबर है, बाकी के जो 10 है वो नॉन परमानेंट मेंबर है। The Security Council has a presidency which rotates and change every year. This council enjoy tremendous power in order to maintain international peace and security. ये जो काउंसिल है, सबसे पहले इसका काम होता है कि पूरे देश में पीस, शांति और सुरक्षा बनाए रखे। It solve the problem and dispute of nations peacefully through negotiation and mediation. ये नेगोशिएशन और मीडिएशन के थ्रू अगर राष्ट्रों के बीच में कोई प्रॉब्लम होती है तो उसे सुलझाने की कोशिश करती है शांतिपूर्ण तरीकों से। When any one permanent member does not vote in support of some important international matter, it cannot take a decision on that. अगर ये जो 5 परमानेंट मेंबर इनमें से एक भी अगर अपना वोट नहीं देता है तो डिसीजन नहीं लिया जाता है। This power of the 5 permanent member is called veto. और ये 5 परमानेंट मेंबर है, इनका जो पावर है इसे वीटो के नाम से जाना जाता है, जिसे राइट टू डेनी इस नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वीटो किसे जाते कहते हैं और इसमें कौन कौन सी पांच जो सुपर पावर्स आती हैं, तो इसमें जो वीटो है ये इन पांच परमानेंट मेंबर्स का जो शक्ति है उसे वीटो कहा जाता है, अपने निर्णय देने की शक्ति को। फिर answer in one sentence, which treaty was responsible for the war second? तो Treaty of Versailles was responsible for the World War Second. Who was the German dictator? तो Adolf Hitler was the German dictator. Name the Italian dictator. Italian dictator is Mussolini. Mussolini was the Italian dictator. Give the immediate reason, reason of the World War. German attack on the peaceful Poland was the immediate reason of the World War Second.
Next question, where is the UN headquarter situated? The U headquarter of UN was situated in New York. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is cold war? Cold war किसे कहा जाता है? Situation where the world got divided into two group, दो भागों में वर्ल्ड डिवाइड हो गया, डिवाइड हो गया due to their ideology like democratic led by America and communist led by Russia, and there existed war like enmity is known as Cold War. We choose the correct option from those given below. First question, who started Nazism in Germany? Answer होगा Hitler. Who takes care of improving the health of the people of the world? तो WHO. Choose the correct option from those given below. तो आंसर होगा Mussolini established fascism in Italy. Dear student, इसी के साथ ये चैप्टर हमारा फिनिश होता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि चैप्टर आपको समझ में आया होगा, एक्सरसाइज आपको समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। और इसका जो ट्रांसलेशन है वो आप देखना चाहते हो तो आप इससे पहले जो अपलोडेड है उसमें जा कर के आप चेक कर लीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।